नमस्कार फ्रेंट स्वागत अपसे भी का आपके अपनी यूटूब चनल रोगिस्टार एजूकेशन में दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार पोस्ट मेट्रिक स्कॉलर्शिप के फीजीकल वेरिफिकेशन से संबंदीत एक ने अपडेट के बारे में यह अपडेट जो है बिल्कुल न्यू अपडेट है जिसमें की सबसे बड़ा प्रोब्लम देखने को मिल रहा है कि रीमार्क में जो है बैरिफाइट और एक यहाँ पर देखने को मिला किसी किसी स्टूडेन का जो है ओके यहाँ पर देखने को मिल रहा है जिस कारण से आप आप सब्सक्राइब के नियुक्त कमेंट लोग विडियो में आ रहा है कि यहाँ पर यहांपर फिजिकल बैडिफीकेशन देखेंगे तो यहांपर आपको देखने को मिला एक्सेपटेट इसी परकार से और यह के student का यहां पर देखने को मिलता आपको देखेंगे डी मार्क में तो पहले यहां पर समझेhan physical verification देखेंगी एकसेप्ट एेट है उसको री मार्क में ओके है यहां पर verified लिखा हुआ नहीं यानिकि verified यहां पर नहीं जब यही student का यहां जो है दूसरा student का verified यहां पर लिखा हुआ है यहां पर जो है इसको ले करके बहुत ही ज्यादा बहुत सारी student जो प्रेसान हो चुके हैं किसी का okay है तो उसका क्या होगा physical verification ही सबसे important verification है अब सबसे प्लेट यहां पर समझेंगे यह remark के बारे में और यहां पर okay और verify के बारे में हम जो आपको विस्तार पुरोपूरी details के साथ समझा करके बताने वाले हैं तो जो भी चात्रे चात्राओं ने बिहार पुस्ट मेट्रिक स्कॉलर्शिप का फॉर्म को फिल अब के हैं उन सभी के लिए यह वीडियो के काफी helpful होगा और जो है लास्त तक बने लिएगा और च करने के लिए नहीं आता है वीडियो के description में लिंक दिया हुआ उस पर किलिक किजिएगा तो आपके समने कुछ इस परकार से website ओपन हो जाता है यहां पर जो है नया इस्टेटास चेक करने के बाड़े में यहां पर बताया गया है आप इसको देख करके यहां से यहां से डार का इंटरफेस आता है यहां पर यदि आपको अधार नंबर याद है मुबाइल नंबर यूजर आड़ी कोई या कोई भी इन में से कूट तीनों में से कोई भी चीज याद है तो उसको डालिएगा और डेट अच्छा से फिल किजेगा बहुत सारे स्टुडेंट डेट और सबसे पहले समझे का मतलब क्या होता है अगर कोई भी यहाँ पर वेडिपिकेशन होगा या कुछ भी होगा तो डी मार्क में उसको लिखने का यहां पर आदेश दिया गया है कि किस कारण से रिजेक्ट हुआ है आप जो यहां पर बताएंगे डी मार्क में बहुत सरा यहां पर फिजिकल वेरिपिकेशन यहां पर रिमार्क में लिखने का जो है गौर्णमेंट के तरफ से आदेश दिया गया है किस कारण से आपने जो है यहां पर आपको लिखना पड़ेगा अगर ठीक नहीं है तो यहां पर रिजेक्ट होने का क्या कारण है यहां पर आपको देखने को मिलेगा रिजेक्टेट इस परकार से सो होगा यहां पर डिफेक्टिप या कुछ भी सो होगा और उसका जो रिजेन होगा डिफेक्टिप या जो है वेरिफाई या आपका जो है डिजेक्टेट तो इसकी कारण से यह तिनों में से हुआ है तो यहां पर रिमार्क में उसको बताना होता है यहां पर जो भी फिज ल सिले में अलगनग टीम को आपको मिल रहा है तो जिसका भी वेरििफाइब रहाय था सब कुछ रहता तो यहां पर सब्सक्छा मिलने पर यहां पर लिखते हैं यह कहां पर लिखते हैं जब इंसिटूट जाते हैं सभी रेकॉर्ट सही पाया जाता है जो नोडल अधिकारी है उससे संपड़ किया जाता है स्कूल का तब यहां पर बैडिफाइल अब हम बात कर लेते जिसका ओके दिखा रहा है तो ओके में भी यहां पर दिखे लिखे या यहां पर लिख दिया है तो किसी को घबडा ने करने के बार करने बाद यहां पर बताय जाता है कि यहांपर सब रहेगा तो यहां पर रीजन बताया रीमार्क में किस कारण से रिजक्ट हुआ है किस कारण से डिफेक्टिव हुआ है यहां पर उसको बताना पड़ेगा जो फिजिकल वेडिपिकेशन करने वाले टीम अधिकारी होंगे तो फ्रेंट्स जो इसको लेकर के जो हैं बहुत तो आप उसको स्क्रीन सॉट मार्क लगा के जरूर हमें सेंड करें इस्टाग्राम में तो प्रेंस आज के वीडियों बस इतना ही आप से भी को इसी अपडेट के बाड़े में जानकारी देना था आई होब कि आज के वीडियों आप से भी के लिए काफी इंपोर्टन और है पूल हुआ होगा मिलते कोई ने अपडेट के साथ देखते हैं आपका अपने यूटूब चनल रोगिस्टार एजूकेशन